अब हम करेंगे question number 13 तो question number 13 क्या दे रख़ा है cos inverse cos 7 pi y 6 is equal to तो यहाँ पे हमसे पूँच रहा है कि यह जो है इसमें से किसके equal होगा अब यहाँ पे हम cos inverse की जो range है ना उसको याद रखेंगे वो क्या होती है हमारी 0 से pi यह होती है cos x की range तो इसका मतलब यह हुआ है कि यहाँ पे यह जो value होगी ना यह हमारी 0 और pi के बीच में होनी चाहिए अब अगर हम पहली वाली value की बात करें तो यहाँ पे 7 upon 6 यह pi से बड़ा है है ना जब यह pi से बड़ा है तो इसका मतलब यह तो हो नहीं सकता तो यह तो हम ऐसे discard कर सकते हैं यानि इसका मतलब cos को हम cos inverse और cos को हम cancel out नहीं कर सकते हैं दूसरा हमारा यहाँ पे 5 pi by 6 है यह हमारा pi से छोटा है तो इसको अभी हम hold पे करते हैं 5 pi by 3 यह भी हमारा pi से बड़ा है इसका मतलब यह भी नहीं हो सकता तो इसका मतलब दो तो हमने ऐसे discard कर दिये अब इसको और इसको हमें check करना है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे यहाँ पे हम करेंगे cos inverse इस cos को ऐसे लिखा रहें देते हैं यहाँ पे लिखेंगे 2 pi minus 7 pi by 6 हम जानते हैं कि cos 2 pi minus theta यह किसके एकोल होता है cos theta के अगर हम coordinate बनाएं तो यह cos जो है इसमें positive होता यह 2 pi यदि 2 pi से नीचे गर आएगा तो हमेशा positive value देगा तो यहाँ पे यह हो जाएगा cos inverse इसको cross multiply करेंगे cos यह हो जाएगा 6 to 12 12 में से 7 जाएगा तो बचता है 5 pi by 6 cos यह cos cancel out यह आगया 5 pi by 6 इसका मतलब हमारा यह वाला option correct हो जाएगा